अभी भी आपके आईफोन में iOS 18 का स्टेबल अपडेट देखने को नहीं मिला है तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं किस तरह से आप iOS 18 का जो लेटेस्ट वर्जन है उसको Download कर सकते हैं अपने आईफोन में, और यहां पर जल्द से जल्द गाइस आपका जो नया अपडेट है वो भी देखने को मिल जाएगा। तो कौन सी प्रोसेस है, चलिए इस वीडियो में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ गाइस iOS 18 का स्टेबल अपडेट है वो इंडिया में 16 सितंबर को रात के दस बजकर तीस मिनट के आसपास लॉन्च होने वाला है। तो उससे पहले आप चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर ये अपडेट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि मंडे को गाइस आपको रात के दस बज के तीस मिनट के बाद ही जो iOS 18 का स्टेबल अपडेट है वो देखने को मिलेगा। अब जो भी यूजर यहाँ पर iOS 18 का पब्लिक या फिर डेवलपर बीटा यूज कर रहा है और उसने यहाँ पर अपने आईफोन में आरसी अपडेट को Download करके रखा हुआ है, तो iOS 18 का बीटा का आरसी अपडेट और स्टेबल अपडेट दोनों वर्जन सेम ही है, यानी कि आप लोगों को कोई डेडिकेटेड नया स्टेबल अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। तो उसके लिए गाइस अगर आपने कोई अपडेट आरसी का Download नहीं किया है तो ही जाके आप लोगों को यहाँ पर स्टेबल अपडेट देखने को मिलेगा। तो अगर आपको बीटा से स्टेबल में स्विच करना है तो क्या करना है, सिंपल सा गाइस इस बीटा अपडेट पर आप लोगों को टैप करना है और यहाँ पर जो बीटा अपडेट ऑफ लिखा हुआ है सिंपल सा उसको यहाँ पर चूज करके रख देना है। अब यहाँ पर गाइस जैसे ही नया अपडेट आ जाएगा iOS 18 स्टेबल का 8.0.1, तब जाके आप लोगों को स्टेबल अपडेट है वो देखने को मिलेगा और आप यहाँ पर बीटा से स्टेबल में स्विच कर सकते हैं। बट अगर मान लीजिए आपके आईफोन में यहाँ पर बीटा 6, बीटा 7 या कोई भी इंस्टॉल है तो आप डेफिनेटली iOS 18 के स्टेबल अपडेट में अभी ही स्विच कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, अगर आपने आरसी को Download किया है तो आप लोगों को स्टेबल नहीं मिलेगा। अब हो सकता है गाइस आप लोगों को iOS 18 का अपडेट शो ना करे, जिसका रीजन हो सकता है आपका नेटवर्क इश्यू। अगर आप वाईफाई यूज करते हैं तो आप वाईफाई से सेल्यूलर पर आ जाए, सेल्यूलर यूज करते हैं तो उसको ऑफ करके आप यहां पर अपना जो वाईफाई है उसको यहां पर कनेक्ट करके चेक कीजिएगा। हो सकता है गाइस आपका नेटवर्क इश्यू की वजह से आपको जो अपडेट है वो शो ना करे, तो सिंपल सा जनरल में आ जाना है। यहाँ पर जनरल में आ जाने के बाद आपको टैप करना है ट्रांसफर और रीसेट आईफोन, अगेन रीसेट पर टैप करना है तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से आपको चूज करना है रीसेट नेटवर्क सेटिंग। उसको करने के बाद सिंपली आप अपना आईफोन का जो पासवर्ड है वो एंटर करेंगे तो आपका गाइस यहाँ पर जो नेटवर्क रिलेटेड है वाईफाई, ब्लूटूथ, डेटा कनेक्शन वो सब कुछ रीसेट हो जाएगा। और यहाँ पर guys within a few minute में आप लोगों को जो नया अपडेट है वो यहाँ पर शो करेगा। अब मान लीजिए अगर वो करने के बाद भी आपकी डिवाइस में यहाँ पर अभी भी iOS 18 का अपडेट शो ना करे तो सिंपल सा गाइस आप चले जाना है आईफोन सेटिंग में, जाना है आईफोन स्टोरेज में और यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है कि आपकी डिवाइस में फ्री स्पेस कितना अवेलेबल है। हो सकता है गाइस आपके यहाँ पर आईफोन में अवेलेबल स्पेस बहुत ही कम हो तो उसकी वजह से भी जो अपडेट है उसमें Download करने में इश्यू आए और अपडेट शो ना करे। काफी कबार ऐसा भी हो सकता है आपका आईफोन का डेट एंड टाइम प्रॉपर तरीके से कॉन्फ़िगर ना हो तो उसकी वजह से iOS अपडेट देखने को ना मिले और हो सकता है उसमें डिले देखने को मिले। तो उसका सोल्यूशन क्या है, सिंपल सा सेटिंग में आ जाना है, जनरल में आ जाना है, डेट एंड टाइम पर टैप करना है और गाइस यहाँ पर जो टाइम जोन है उसको सिंपली ऑटोमेटिक पर चूज कर दीजिएगा। जैसे गाइस मुंबई वाला टाइम जोन आपकी डिवाइस में सेट हो जाएगा तो आपको फ्यू मिनट्स में जो नया अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। आखिरी ऑप्शन है, अगर कोई भी सॉल्यूशन आपकी डिवाइस में वर्क ना करे तो सिंपल सा गाइस आप यहाँ पर अपना जो डिवाइस है उसको सिंपली पावर ऑफ कर दो और थोड़ी देर के बाद उसको ऑन कर देंगे तो हो सकता है गाइस फ्यू टाइम्स के बाद आप लोगों को जो नया iOS update है वो देखने को मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये सारे मेथड को फॉलो करने के बाद आपके आईफोन में जो नया iOS 18 का अपडेट है वो यहाँ पर आ चुका होगा। अगर कोई भी डाउट, कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में डायरेक्टली पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर कर दूंगा।